हिंद साथियों, छठे चरण का बहाली जो चल रहा है वह जिस रफ्तार से चल रहा है उसमें बड़ी कहीं कहीं परेशानी हो रही है अभ्यर्थी को, तो कहीं कहीं आसानी से हो रहा है, कहीं कहीं अभ्यर्थी नहीं तो कहीं कहीं जमावड़ा है। ये हालात है छठे चरण में। ये सारा चीज़ जो है शिक्षक नियोजन काउंसलिंग देख सकते हैं। गणित, विज्ञान व भाषा में तीन सौ पंचानवे अभ्यर्थी चयनित, जो पाँच सौ उन्नीस पदों के लिए हुई थी काउंसलिंग उसमें तीन सौ पंचानवे। तो कहीं कहीं तो काफ़ी भीड़ देखने को मिल रहा है, अच्छे अच्छे खासे नंबर वाले भी नहीं हो पा रहा है और कहीं कहीं आसानी से सबको मिल रही है। तो इन तमाम चीज़ों के बीच एक उलझ रहा है। राज्य में छठे चरण के प्राथमिक शिक्षा नियोजन के लिए बुधवार को गणित, विज्ञान और भाषा विषयों के लिए हुई काउंसलिंग में तीन सौ पंचानवे अभ्यर्थी चयन किए और पाँच सौ उन्नीस पदों के लिए हुई काउंसलिंग में एक सौ चौबीस पद खाली रह गए। बुधवार को कक्षा छः से आठ तक के अभ्यर्थी के लिए काउंसलिंग की गई और गुरुवार को कक्षा एक से पाँच तक के लिए काउंसलिंग होगी। तो ये तमाम चीज़ें हैं। तो आप देख सकते हैं कि अब बड़ी सोच समझ कर जाना पड़ता है कि कहाँ जाए कहाँ नहीं जाए। और इसी बीच एक न्यूज़ देख सकते हैं कि टीटी के फर्जी अंक पत्र के साथ पटना के अभ्यर्थी गिरफ्तार। जब आप लोगों को पता है कि अब इसमें कोई भी जो है सुविधा नहीं है, आप अगर फर्जी है तो आप पकड़े ही जाएंगे, तो फिर इस तरीके का रिस्क लेना ये कहीं से शोभनीय नहीं है। आप क्यों ऐसा करते हैं? आपके साथ एक तो आप परेशान हुए, इतना पैसा खर्च किया और जब होता है तो आपको ये पकड़ाते हैं, आप जेल जाते हैं, पर कानूनी कार्रवाई करते हैं। तो ये तमाम चीज़ें जो है वो एक सीख देती है, आखिर कैसे होता है और कहाँ से ये लोग ले आते हैं। देखिए, सारण में छठे चरण के शिक्षक नियोजन में फर्जी टीटी के अंकपत्र के साथ वर्ग छः से आठ की काउंसलिंग करा रही पटना की महिला अभ्यर्थी पकड़ी गई। वह जिला स्कूल सेंटर पर छपरा नगर निगम नियोजन इकाई में संस्कृत विषय काउंसलिंग कराने पहुंची थी और अभ्यर्थी पटना के जक्कनपुर निवासी दिलीप कुमार की पुत्री निधि कुमार। काउंसलिंग के दौरान उसके टीटी के अंकपत्र पर संदेह हुआ और विभागीय सीडी से मिलान किया गया तो वह फर्जी निकला। निधि को पुलिस के हवाले कर दिया गया और वहां मौजूद नगर आयुक्त संजय कुमार उपाध्याय ने बताया कि जांच में अंकपत्र फर्जी निकला। तो ये चीज़ें अच्छी नहीं हैं। आप एक शिक्षक बनने जा रहे हो और आप फर्जी करते हैं तो क्या सीख देते हैं। तो इन तमाम चीज़ों के साथ ये न्यूज़ है। अभी छठे चरण का बहाली चल रही है और अभी तो इसमें बहुत सारे विषय हैं जिसमें अभी भी काफ़ी भीड़ दिख रही है, कहीं कहीं खाली है, कहाँ पे क्या है इसका अभी पता नहीं चल पाता है। लेकिन जो मेन बातें होगी वह होगी जब माध्यमिक और उच्चतर माध्यमिक की बहाली शुरू हो जाएगी। यानी अब सभी को पता है कि अठारह अगस्त से उसका अप्लाई शुरू हो जाएगा और सत्रह अगस्त सितंबर तक वो अप्लाई होगा। तो उसके बाद जो होगी उसमें दिलचस्प होगी, क्योंकि उसका मैं पल पल पर खबर भी आपको देते रहूँगा। और वह जो होगा उसमें किस जैसे सामाजिक विज्ञान है उसमें काफ़ी भीड़ है और कहीं कहीं तो बिल्कुल खाली है। जैसे कुछ विषय गणित है, इंग्लिश उंग्लिश सारे सब्जेक्ट है तो उसमें तो खाली चल रहा है, कहीं कहीं तो आवेदन ही नहीं पड़े हैं। तो इन तमाम चीज़ों के बीच देखते हैं क्या होता है, लेकिन वो बहुत ही महत्वपूर्ण होगा छठे चरण के बहाली में जब माध्यमिक। और उसमें मैं आपके लिए एक एक खबर लेकर आऊँ कि क्या है अपडेट, कैसे हो रही है, क्या हो रही है। तो इन तमाम चीज़ों के साथ आज यहीं पे फिर मिलते हैं। जय हिंद।